हे गाइस, इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं top seven career option after twelfth commerce. चाहे आप मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं, कॉमर्स विद मैथ के हैं या फिर विदाउट मैथ के हैं, ये सातों ऑप्शंस आपके लिए बिल्कुल रेडी हैं। आप ट्वेल्थ के बाद इनको परस्यू कर सकते हैं। सबसे ज्यादा पॉपुलर है, ट्रेंडिंग में है और इनका जो फ्यूचर वैलिडिटी है या फिर आप इसको स्कोप बोलते हैं, काफी अच्छा है फ्यूचर में भी। तो कौन से वो सात कैरियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं आप सभी बच्चों के लिए जो कि आप ट्वेल्थ के बाद परस्यू कर सकते हैं। वन बाय वन करते हैं डिस्कस। सबसे पहले नंबर पे है हमारा वेरी uh, पॉपुलर, आज के टाइम में सबसे ज्यादा trending, that is digital marketing. Digital marketing के लिए मैथ अच्छी हो तो बहुत अच्छी बात है और बहुत बुरी हो तो भी प्रॉब्लम नहीं है। विदाउट मैथ भी बच्चे डिजिटल मार्केटिंग को परस्यू कर सकते हैं। यहां पर कोडिंग वगैरह आ, मतलब हार्ड कोर जो कंप्यूटर साइंस होती है या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होती है वो नहीं आती है। यहां पर जनरल डिजिटल मार्केटिंग मतलब क्या होता है, ऑनलाइन चीजों को प्रमोट करना या फिर कंपनी के प्रोडक्ट को डिजिटली सेल करना। पहले क्या होता था, पहले ट्रेडिशनल मार्केटिंग में आप न्यूज़पेपर में ऐड देखते थे, बिलबोर्ड देखते थे, पैम्पलेट देखते थे अखबार के बीच में जो आते हैं चीजों को प्रमोट करने के लिए। आज के टाइम में आप यूट्यूब मेरा वीडियो देख रहे हैं आप, तो हो सकता है वीडियो देखने से पहले एक एडवर्टाइजमेंट आया हो, that is called digital marketing. आप फेसबुक स्क्रॉल करते हैं, बीच में स्पॉन्सर्ड एड आते हैं, that is called digital marketing. तो आप भी एज अ डिजिटल मार्केटर बन सकते हैं। बहुत सारी स्किल्स होती हैं यार इसमें। आ, कैसे गूगल के फर्स्ट पेज में हमारे प्रोडक्ट को रैंक करवाना है, कौन सा आर्टिकल रैंक करवाना है, चीज़ों को प्रमोट कैसे करना है, सोशल मीडिया की हेल्प कैसे लेनी है, फेसबुक में ऐड कैसे चलाने हैं, यूट्यूब में ऐड कैसे चलाने हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आप सीख कर डिजिटल मार्केटर बन सकते हैं। अच्छा, बात करेंगे salary six to seven lakh per annum. बहुत ही ज्यादा ये रिच स्किल है, अगर आपको आ गई है, इसमें बहुत सारी चीजें हैं सीखने को, अगर आप एक्सपर्ट बन जाते हैं तो अर्निंग का तो कोई मतलब लिमिट ही नहीं है, इतनी आप ज्यादा अर्न कर सकते हो इनकम। क्वालिफिकेशन जो मेन मुद्दा है हमारा, क्योंकि देखिए अगर हमने चीजें सीख ली, अगर हम उस पर इंटरेस्टेड हैं, अगर हम उस पर एक्सपर्टीज ले लेते हैं, तो इनकम के बारे में तो हमें सोचने की जरूरत नहीं है आने वाले दस सालों में। ये सारी वो स्किल सेट हैं या वो कैरियर हैं जिनमें हमें एक्सपर्ट बनना है। अच्छा, क्वालिफिकेशन बारहवीं पास आप होने चाहिए, कॉमर्स के आप स्टूडेंट हैं इफ इन केस, या फिर अदर स्ट्रीम के हैं तो सिर्फ ट्वेल्थ पास यहाँ पर रिक्वायर्ड होता है। क्या कर सकते हैं ग्रेजुएशन में? ग्रेजुएशन में या तो आप कंप्यूटर साइंस ऑप्ट करिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑप्ट करिए, कंप्यूटर के कोर्सेज ऑप्ट करिए, या फिर आप बीकॉम या बीबीए या फिर बीसीए वगैरह कर रहे हैं तो उसके साथ कोई कंप्यूटर कोर्सेज करिए जिससे आपको कंप्यूटर रिलेटेड नॉलेज होती रहे, internet related knowledge, software related knowledge, software in the sense है जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वगैरह है, वर्ड वगैरह, पावर पॉइंट है, उसका नॉलेज आपको होता रहे। या फिर सबसे अच्छी चीज, आप ग्रेजुएशन के साथ साथ डिजिटल मार्केटिंग के कोर्सेज कर सकते हैं, छह मंथ से लेकर एक साल तक के कोर्सेज होते हैं, या फिर कई बीबीए का मुझे ध्यान में आ रहा है, BBA and digital marketing course है, वो आप कर सकते हैं। तीन साल का ये कोर्स है जहां पर आपको मैनेजमेंट के साथ साथ डिजिटल मार्केटिंग की भी नॉलेज प्रोवाइड कराई जाती है। तो ये आपके पास ऑप्शन है। ग्रेजुएशन में एमबीए कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग से, या फिर कंप्यूटर साइंस से, या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, या फिर जो भी आप प्रीफर्ड स्पेशलाइजेशन रखना चाहते हैं, मार्केटिंग, फाइनेंस, एचआर वगैरह, उससे आप अपना एमबीए कंप्लीट कर सकते हैं और अपना डिजिटल मार्केटिंग बिजनेस में आप एंट्री ले सकते हैं। ग्रेजुएशन के बाद भी ले सकते हैं या उससे पहले भी ले सकते हैं, अगर आपको एक रिक्वायर्ड स्किल सेट आपने एक्वायर कर लिया है। और सर्टिफिकेशन कोर्सेज भी आप परस्यू कर सकते हैं with graduation, after graduation, with masters, after masters, तो आपके ऊपर ये चॉइस है। तो हमारा पहला कैरियर ऑप्शंस क्या था बच्चा? पहला है डिजिटल मार्केटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहला career option. Second is management professional बन सकते हैं। आप में से बहुत सारे कॉमर्स के बच्चे मैनेजमेंट फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। बिजनेस स्टडीज बहुत अच्छी लगती है आपको पढ़ने में, मैनेजमेंट का जो पोर्शन है उसका बहुत अच्छा लगता है, अकाउंटेंसी इतनी स्ट्रांग नहीं है। This is a brilliant brilliant profession for you. आठ से दस लाख रुपए आप इजीली अर्न कर सकते हो अगर आपने अच्छी बड़ी एमएनसीज वगैरह या फिर इंडियन कंपनीज जो है उनमें अच्छी पोजीशंस में अगर आप वर्क कर रहे हैं। बारहवीं पास होने चाहिए, कॉमर्स से है, बहुत अच्छी बात है। ग्रेजुएशन में आपको बच्चा मैनेजमेंट के कोर्सेज करने हैं, वेदर बीबीए करिए, बीएमएस करिए, बीबीएस करिए, ऐसे मैनेजमेंट कोर्सेज आपको करने हैं। मास्टर्स में सिंपल सा है, एमबीए या फिर पीजीडीएम कोर्सेज करने हैं और मेक श्योर करना है कि बीबीए या फिर ग्रेजुएशन या फिर मास्टर्स दोनों ही आप अच्छी जगह से करें ताकि आपका प्लेसमेंट जो है अच्छी कंपनीज में हो पाए और आप अच्छा इनकम अर्न कर सकें। Third one is your law. Law की भी बहुत बड़ी डिमांड है फ्यूचर में, या फिर कॉमर्स ग्रेजुएट जो कि लॉ कर रहे हैं उनका भी काफी बड़ा नंबर है। तो आप बीकॉम एलएलबी कर सकते हैं, बीबीए एलएलबी कर सकते हैं, या फिर ग्रेजुएशन के बाद बीकॉम चल रहा है उसके बाद तीन साल का भी आप एलएलबी कर सकते हैं। Salary ten to eight lakh per annum. Qualification की बात करेंगे, ट्वेल्थ के बाद आपको B L L B, B B L L B, B com L L B जैसे फाइव ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम करने चाहिए। इफ इन केस आपने ग्रेजुएशन प्लेन करा है तो उसके बाद भी तीन साल का एलएलबी आप कर सकते हैं। आ, तो ये है एक राह, एक डायरेक्शन जो कि आपको लॉ फील्ड में कैरियर बनाने में मदद करेगी। अगर आप मास्टर्स करना चाहे तो लॉ में मास्टर्स होता है एलएलएम, जो कि एलएलबी के बाद होता है। जी हाँ, ग्रेजुएशन के बाद, बीकॉम के बाद एलएलबी जो करते हैं वो भी अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। अंडर ग्रेजुएट के बाद आप एलएलएम करते हैं जो कि मास्टर्स कोर्स है। ठीक है, चलिए। अच्छा, साइकोलॉजिस्ट बन सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपके पास साइकोलॉजी फील्ड में भी एंट्री, बहुत सारे बच्चे या बहुत सारे गर्ल्स के पास मैंने देखा है कि साइकोलॉजी होता है, कॉमर्स विद साइकोलॉजी, तो एक अच्छा ऑप्शन है बच्चा साइकोलॉजिस्ट बनने का। Three to four lakh per annum, क्योंकि ये ऐसी फील्ड है जिसमें आपको टाइम और एक्सपीरियंस लगता है अपना नाम बनाने में। ठीक है, क्योंकि आप इंडिविजुअल कैपेसिटी में ज्यादातर वर्क करते हैं, खुद का एक सेंटर खोलते हैं या किसी इंस्टीट्यूट के लिए वर्क करते हैं, तो आपको नाम, नाम बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। Similar goes with career counsellor as well, right. हमें भी शुरुआती दौर में अपना नाम बनाने में टाइम लगता है या लगा है मुझे भी। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। क्लास ट्वेल्थ में एनी स्ट्रीम प्रेफरेबल है, अगर साइकोलॉजी ऑप्शनल रहता है तो बहुत अच्छी बात है।
अंडर ग्रेजुएट में बीए साइकोलॉजी, बीएससी साइकोलॉजी और बीबीए साइकोलॉजी जैसे आपके पास ऑप्शन है। सबसे ज़्यादा पॉपुलर बीए साइकोलॉजी प्रोग्राम है, उसमें आप ऑनर्स कर सकते हैं और कहीं ना कहीं कैरियर काउंसलिंग में, साइकोलॉजी में, क्लिनिकल साइकोलॉजी में आप एंट्री ले सकते हैं। MA in psychology is option for you. MBA in HR, देखिए ह्यूमन रिसोर्स भी कहीं ना कहीं इंटर रिलेट करता है साइकोलॉजी से, because you are somewhere around क्या कर रहे हैं आप, लोगों की साइकोलॉजी समझ रहे हैं, लोगों का बिहेवियर समझ रहे हैं। Human resource is all about observing the human behaviour, कि ह्यूमन बिहेव कैसे करता है, उसके नीड्स और रिक्वायरमेंट क्या है, हम उसके एफिशिएंसी प्रोडक्टिविटी को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो वो सारी चीजें आप क्या कर सकते हैं बच्चे लोगों, आप साइकोलॉजी के कोर्सेज पढ़ के कर सकते हैं या फिर एचआर के कोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्स के कोर्सेज पढ़कर भी आप एंट्री दे सकते हैं। लेकिन जो स्पेसिफिकली, अ, साइकोलॉजी, अ, जो वर्ड है वहां पर बीए साइकोलॉजी की बहुत ज़्यादा, क्लिनिकल साइकोलॉजी वगैरह डिग्री या कोर्सेज की ज़्यादा डिमांड रहती है। Is that make sense? चलिए, अच्छा, बोलने का बहुत ज़्यादा शौक है, डिबेटिंग वगैरह में पार्ट लेते हैं, हमेशा आप जीतते हैं, कम्युनिकेशन स्किल पे वर्क करना बहुत आपको पसंद है, उससे रिलेटेड पढ़ना बहुत पसंद है। Journalism is a brilliant brilliant course for you बच्चा। 3 से 5 लाख पर एनम तक आप सैलरी अर्न कर सकते हैं। देखिए सैलरी की तरफ मत जाइए, मेरा यही, अ, फोकस रहता है, क्योंकि अभी आप इनिशियल ईयर है, आपको एक्सपर्टीज बिल्ड करना है। जैसे ही आप किसी एक स्पेसिफिक फील्ड में अच्छे हो जाएंगे तो आप जितना चाहेंगे उतना आप डिमांड कर सकते हैं अपने स्किल सेट के लिए, ठीक है। Qualification bachelor in mass communication और जर्नलिज्म, बीए इन जर्नलिज्म भी होता है, बीए इन मास कम्युनिकेशन, या फिर एक स्पेसिफिक कोर्स अगर मैं बताऊं तो the course is called BJMC, bachelor in journalism and mass communication. अगर आपको एंकर बनना है, न्यूज़ रिपोर्टर बनना है, टीवी प्रेजेंटर बनना है, डायरेक्शन फील्ड में जाना है, सिंगिंग फील्ड में जाना है, या कहीं ना कहीं मीडिया फील्ड में अपना कैरियर बनाना है, BJMC is a perfect course. PGDM कर सकते हैं फिर आप जर्नलिज्म से। Is that make sense? Clear हो पा रहा है बच्चा? ठीक है। Six one is your entrepreneur. Entrepreneur के लिए कोई डिग्री वगैरह मायने नहीं रखती। अगर आपके पास रिक्वायर्ड कैपिटल है, पापा पहले से बिजनेस कर रहे हैं, तो आप टेंथ क्लास के बाद ही अपना बिजनेस ज्वाइन कर सकते हैं। It's totally up to you. लेकिन अगर आप किसी, अ, फैमिली बिजनेस बैकग्राउंड से नहीं है, अ, खुद के, अ, मतलब खुद ही आपको, अ, नाम बनाना है अपना, तो उस केस में एंटरप्रेन्योर फील्ड के लिए बिजनेस रिलेटेड नॉलेज एक्वायर करनी जरूरी होगी। रेवेन्यू की तो बात ही मत करिए, या प्रॉफिट की बात मत करिए, या सैलरी की बात मत करिए। एंटरप्रेन्योर अनलिमिटेड अर्न कर सकता है अगर उसका बिजनेस राइट डायरेक्शन में चलता है। क्वालिफिकेशन क्लास ट्वेल्थ होना चाहिए। आप BCom, BBA, BMS, BBA, management related knowledge gain करते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड पढ़ते हैं चीजें। BBA in entrepreneurship is a course जो मुझे समझ में आ रहा है या याद आ रहा है, वो आप कोर्स कर सकते हैं। एमबीए किसी भी स्पेशलाइजेशन जिसमें आपको लगता है कि आप अच्छा बनना चाहते हैं, whether it is finance, HR है, मार्केटिंग है, डिजिटल मार्केटिंग है, तो एन नंबर ऑफ स्पेशलाइजेशन है जिसमें आप चूज कर सकते हैं। एंटरप्रेन्योर जब आपको समझ हो जाए कि नेटवर्किंग, देखिए एंटरप्रेन्योर बनने के लिए, बिजनेस स्टार्टअप खुद का खोलने के लिए यू नीड नॉलेज। तो नॉलेज के लिए हो सकता है आप चार से पाँच साल आप किसी फर्म के अंडर में वर्क करें, या फिर हो सकता है आपको पहले से ही नॉलेज हो। कैपिटल रिक्वायर्ड होता है, तो कैपिटल अर्न करने के लिए आपको तीन से चार पाँच साल वर्क करना पड़े। तो ये सारे फैक्टर्स कंसिडर करने पड़ते हैं, नेटवर्किंग बिल्डअप करनी पड़ती है खुद का बिजनेस भी स्टार्टअप करने के लिए। या छोटे लेवल से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं राइट अवे, फिर आप बड़े लेवल पे भी ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। Last but not the least, hotel line, hotel manager आप बन सकते हैं। होटल लाइन में, हॉस्पिटैलिटी लाइन में जिसको आप बोलते हैं, करियर बना सकते हैं। Four to five lakh per annum, थोड़ा सा इनिशियल सैलरी कम रहता है यहाँ का। क्लास ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट होना चाहिए। बी एच एम एक कोर्स है, बैचलर इन होटल मैनेजमेंट। सबके लिए यार एंट्रेंस होते हैं, N C M C H C T J double E, नाम याद है ना। आ, ये एंट्रेंस होता है। ज़्यादातर जितने भी होटल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है सेंट्रल लेवल पे और स्टेट लेवल पे, जिसको हम आई एच एम नाम से जानते हैं, Indian Institute of Hotel Management, वो सारे N C H M C T J double E entrance लेते हैं, उसके बेसिस पर आपको एंट्री देते हैं होटल मैनेजमेंट के कोर्सेज में। आ, तो ये थे seven most popular career option जो कि विद मैथ विदाउट मैथ कैसे भी कॉमर्स का बच्चा परस्यू कर सकता है। वीडियो कैसा लगा प्लीज जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ऐसे ही कॉमर्स और मैनेजमेंट रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे हर हफ्ते आते रहते हैं, जो कि आपको कैरियर को राइट डायरेक्शन में आ, ले जाने में बहुत ज़्यादा कारगर, बहुत ज़्यादा यूजफुल सिद्ध होने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन चेक ऑन कर लेना, बहुत कुछ यूजफुल लिंक आपको मिल जाएंगे, आप चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं उन लिंक को। आ, सबके सब बहुत ही इन्फॉर्मेटिव हैं, बहुत ही वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मैंने लिंक्स के थ्रू भी आपको प्रोवाइड कराई है, चेकआउट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.